दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको GS PAPER 3 का booklist बताने जा रहा हूं जो one of the best booklist है। UPSC main exam GS PAPER 3 का ये सारी रिसोर्सेज है। अगर हम GS PAPER 3 की बात करें तो इसका जो मेन टॉपिक है वो ब्रॉडली चार पार्ट में डिवाइडेड है। जो मेन वेटेज है इसका वो है इकोनॉमी का। अब इकोनॉमी की जब हम लोग बात करते हैं तो ये जान लेते हैं कि इकोनॉमी हमको कहाँ से प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए दो ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन आपको क्या करना है कि एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का या फिर तमिलनाडु बोर्ड का जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का इकोनॉमिक्स का बुक है उसको आपको फॉलो करने हैं बेसिक के लिए। अब अगर आप मेरे से पूछेंगे कि एनसीईआरटी और तमिलनाडु बोर्ड के बुक में क्या डिफरेंस है, तो मैं कहूंगा कि जो एनसीईआरटी बुक है इसमें थोड़ी सी टफ लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है, वहीं पे तमिलनाडु बोर्ड जो है वो थोड़ा सा इजी लैंग्वेज है, समझने में आपको काफी ज्यादा इजी होगा। इसके साथ आपको रामेश सिंह इंडियन इकोनॉमी का जो बुक आता है उसको आपको फॉलो करना है। इसके साथ साथ बजट और इकोनॉमी सर्वे का जो समरी आता है उसको आपको फॉलो करने होंगे। बजट जो है वो 1 फेब को पेश किए जाएंगे पार्लियामेंट में और करीब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो है वो आपको इसके नोट्स वगैरह मिलने शुरू हो जाएंगे। इकोनॉमी सर्वे का भी उसी टाइम में आसपास में ये सारी चीजें मिलने शुरू हो जाएंगी। तो इकोनॉमी के लिए जो है वो आप इन सारी चीजों को फॉलो कर सकते हैं। एक और बड़ा टॉपिक है, इससे छोटा है एग्रीकल्चर, उसको आपको अलग से तैयारी करना पड़ेगा। यहाँ पे एक सेकेंड ऑप्शन है कि अगर आप इन सारी चीजों को अलग-अलग से पढ़ना नहीं चाहते हैं तो सेकेंड ऑप्शन है। सेकेंड ऑप्शन क्या है, Unacademy course Mrunal Patel economy section है, वहां पे आप जाके इन सारी चीजों को और प्लस जो आपका एग्रीकल्चर टॉपिक है वो सब इससे कवर हो जाएगा। यानी कि आपको कहीं किसी भी रिसोर्सेज की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसमें से जो भी बताया कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही अच्छे और कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में सारी चीजें जो है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आप UPSC CSE 2023 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप अपनी प्रिपरेशन Unacademy के साथ कर सकते हैं। Unacademy का न्यू बैच नाइनटीन्थ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है फॉर UPSC CSE 2022 और 2023 के लिए। तो अगर आप 2023 के लिए स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इन बैच को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करते हैं तो इसके साथ साथ आपको 20 जनरल स्टडीज के बुक्स भी मिलेंगे जो कि लेटेस्ट जो ट्रेंड है यूपीएससी का उस पर बेस्ड होंगे। तो आइए जान लेते हैं कि इन कोर्स को आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये जो है वो यूपीएससी के प्रीवियस ईयर्स के टॉपर्स रहे हैं, तो ये Unacademy यूपीएससी टॉपर्स हैं। तो बात कर लेते हैं कि आप कोर्स को कैसे ज्वाइन करेंगे। तो कोर्स की जो टोटल प्राइस है ओरिजिनल वो 78,999 है।
तो अभी ऑफर चल रहा है तो ये आपको केवल 63,898 में मिल जाएगा। इसके लिए आपको ये जो कोड दिख रहा है इस कोड को यूज करना पड़ेगा और इस कोर्स की जो वैलिडिटी होगी वो 18 मंथ्स की होगी। इसके साथ साथ एडिशनल बेनिफिट भी मिलेगी आपको, जिसमें बुक्स और टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराए जाएंगे और ये वैलिडिटी केवल 19 जनवरी तक वैलिड रहेगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अभी ज्वाइन करिए।
चलिए आगे बात कर लेते हैं जो हमारा टॉपिक है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए आपको क्या रेफर करने हैं, तो आपको विजन ias या फिर वनली ias का मटेरियल जो है वो यूज करना है। किसके लिए? साइंस एंड टेक के लिए। आपको कोई भी एक न्यूज़पेपर फॉलो करना है। न्यूज़पेपर क्या करेगा कि कोई भी नई टेक्नोलॉजी अगर आती है तो उससे रिलेटेड न्यूज आता है तो वो, वो आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी नई चीजें आएंगी वो अपने नोट्स में ऐड करते चलेंगे, सप्लीमेंट करते चलेंगे, ठीक है। तो इससे आपको काफी हेल्प मिल जाएगा इसमें। अगला सेक्शन की बात करें तो वो जो हमारा सेक्शन है वो है बायोडाइवर्सिटी एंड इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो आपका क्लास ट्वेल्थ का बायोलॉजी चैप्टर 13 टू 16 है, क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी का बायोलॉजी बुक चैप्टर 13 टू 16 है, ये करीब 4 चैप्टर है, इसको आप अच्छे से फॉलो करिए, 4-5 है। और इसके बाद शंकर ias का जो इन्वायरमेंट का बुक आता है उसको रेफर करिए और इन दो चीज़ों से आपका बायोडाइवर्सिटी इन्वायरमेंट का जो चीज़ें हैं वो हो जाएंगी। और जो कुछ बच जाता है कुछ मिसलेनियस में तो उसको आप गूगल या फिर यूट्यूब कर सकते हैं, ठीक है। अगला टॉपिक देखते हैं। तो अगला टॉपिक जो है वो हमारा सिक्योरिटी। सिक्योरिटी के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छी बुक आती है अशोक कुमार एंड विपुल का, एमसी ग्रीव पब्लिकेशन का है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं और यहाँ से ये सारी चीजें जो है वो आपकी कवर हो जाएगी। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो एक लाइक करिएगा, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करिएगा। डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।